तो आज हम लोग देखेंगे इन्वायरमेंट और इन्वायरमेंट में हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम आज देखेंगे कि पर्यावरण से रिलेटेड जो भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन होते हैं, एजेंसियां होती हैं। देखिए ये टॉपिक, इससे बहुत क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम्स में। एक बार कुछ साल पहले आई ए एस के एग्ज़ाम में प्री में इन्हीं इन्हीं के बारे में पूछ लिया गया था, ठीक है। और एक आध क्वेश्चन आपको इनसे मिल जाएगा, तो ये इंपॉर्टेंट होते हैं, तो हम इन्हें देखेंगे और मैं आपको वीडियो के साथ ही याद कराती जाऊंगी। तो देखिए IUCN, पहले हम पढ़ेंगे international union for conservation of nature, ठीक है। इसको IUCN बोलते हैं, international union for conservation of nature, ठीक है। IUCN याद रखिए। अब IUCN क्या है? IUCN विश्व का सबसे पुराना और सबसे वैश्विक पर्यावरण नेटवर्क, जिसकी स्थापना अक्टूबर 1948 में हुई थी। तो देखिए IUCN जो है वो वर्ल्ड का पहले तो पहली बात कि सबसे पुराना है, ठीक है, मतलब सबसे पहले हुआ है ना पर्यावरण पे कोई ऐसा जो है संगठन, ठीक है। तो ये सबसे पुराना और सबसे बड़ा, सबसे बड़ा भी है, ठीक है, वैश्विक पर्यावरण नेटवर्क है, जिसकी कभी इस्टेब्लिश हुआ अक्टूबर 1948 में, ठीक है। और यह वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से भी जाना जाता है, इसको वर्ल्ड कंजर्वेशन, कंजर्वेशन यूनियन भी कहते हैं। तो देखिए IUCN हम पढ़ रहे हैं, IUCN क्या है? सबसे पुराना है और सबसे बड़ा वैश्विक पर्यावरण नेटवर्क है। इस, कब स्थापित हुआ? अक्टूबर 1948 में, ठीक है। इस, ये आपको याद करने वाली चीज़ है, लेकिन हम इतनी बार रिवाइज़ करेंगे कि आप इसको याद हो जाएगा। और दूसरी बात कि अगर मैं पूछती हूँ तो आप कमेंट्स में आंसर भी दीजिए, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है वो ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में है, जो जेनेवा के निकट है। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड। स्थापना कब हुई? 1948 अक्टूबर में। सबसे बड़ा और सबसे पुराना है, ठीक है, एनवायरनमेंट पे। IUCN में सरकारी संगठन और गैर सरकारी संगठन एनजीओ दोनों सदस्य होते हैं। देखिए क्या होता है ना, कुछ संगठन में गवर्नमेंट्स होती हैं, कुछ में क्या होता है गवर्नमेंट के अलावा दूसरे संगठन जैसे एनजीओ होते हैं वो सब भी होते हैं। तो इसमें सरकारी संगठन भी है और गैर सरकारी संगठन है भी हैं। 200 से ज़्यादा सरकारी संगठन और हज़ार से ज़्यादा गैर सरकारी संगठन IUCN के सदस्य। अब देखिए कितना बड़ा है, इसको सबसे बड़ा इसलिए बोला है क्योंकि आप देखिए इसमें कितने सारे संगठन आ रहे हैं। अब फिर से हम रिवाइज़ करेंगे, IUCN क्या स्थापना कब हुई थी? अक्टूबर 1948 में, ठीक है। हेडक्वार्टर क्या है? ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में है और इसमें सरकारी और गैर सरकारी संगठन दोनों होते हैं, ठीक है। IUCN का मिशन और दृष्टिकोण क्या है? देखिए अब पहली बात तो ये इजी होगा कि इन्वायरमेंट पे है तो इन्वायरमेंट से ही रिलेटेड होगा। IUCN वैज्ञानिक शोध का समर्थन करता है, ठीक है। जो ये मतलब ये साइंटिफिक रिसर्च वगैरह इसमें हो, होता है कि होना चाहिए। पूरे विश्व में फील्ड प्रोजेक्ट का प्रबंधन करता है, वर्ल्ड में जो भी फील्ड प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको मैनेजमेंट करता है, तथा सरकारी, गैर सरकारी, संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशन, विभिन्न कंपनियों और स्थानीय समुदायों को एकजुट करता है ताकि नीतियों एवं कानून का कानूनों का क्रियान्वयन अच्छी तरह से हो सके, ठीक है। अब बहुत सारी नीत मतलब नीतियाँ वगैरह बनती है इन्वायरमेंट के लिए, ठीक है, लेकिन उनका क्रियान्वयन और अच्छे से हो सके इसके लिए ये क्या करता है, सबको एकजुट करता है, जितने भी संगठन है, सरकारी, गैर सरकारी, ठीक है, यूएन, उन सबको, विभिन्न कंपनियाँ, पूरे विश्व में फैले विभिन्न समाजों को प्रभावित करना तथा उनकी मदद करना जिससे वे जैव विविधता का संरक्षण कर यह सुनिश्चित कर सके कि किसी भी प्राकृतिक संसाधन का इस्तेमाल पूर्णतः न्यायसंगत और संपोषणीय हो, ताकि पर्यावरण संरक्षण एवं गरीबी गरीबी निवारण साथ साथ हो सके। तो देखिए ये क्या करता है कि जितने भी वर्ल्ड में समाज है, ठीक है, उनकी मदद करता है ताकि जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है वो सुरक्षित मतलब संरक्षण हो चुके हो सके और जो भी प्राकृतिक संसाधन नेचुरल रिसोर्स हैं उनका मतलब ऐसा इस्तेमाल हो कि आगे की पीढ़ियों के लिए भी वो रहे, तो इसको संपोषणीय कहते हैं, ठीक है। आ, और क्या हो, पर्यावरण संरक्षण भी हो लेकिन गरीबी निवारण भी हो, ये भी ये करता है, ठीक है। फिर से हम रिपीट करेंगे, IUCN कब बना? अक्टूबर 1948 में। इसका हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में है, ठीक है, और ये सबसे बड़ा और सबसे पुराना है। अब देखिए ये तो सब में आता है, मतलब बायोडाइवर्सिटी का संरक्षण, बायोडाइवर्सिटी को बचाना है, मतलब कितने टाइप के, ज़्यादा टाइप के पेड़ पौधे जितने ज़्यादा होते हैं उतनी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है। तो बायोडाइवर्सिटी को बचाना अर्थात पौधों और पशुओं को लुप्त होने से रोकना एवं प्राकृतिक क्षेत्रों को नष्ट होने से बचाना ही IUCN का मुख्य काम है। अब इसका मेन काम है क्या है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड होगा, तो क्या है, ये बायोडाइवर्सिटी को बचाना और जो भी मतलब पेड़ पौधे होते हैं उन्हें लुप्त होने से बचाना और प्राकृतिक क्षेत्र जो है उसको नष्ट होने से बचाना इसका मेन काम। इसलिए यह संकटग्रस्त जीव जंतुओं की एक सूची जारी करता है जिसे रेड डाटा बुक कहते हैं। देखिए अब अगर क्वेश्चन आए कि रेड डाटा बुक कौन निकालता है, तो IUCN निकालता है। इसमें क्या है, ऐसे जीव जंतु जो मतलब संकट में आ चुके हैं, जिनकी संख्या कम हो गई है, उनकी एक लिस्ट होती है, ठीक है। IUCN कब बना बताइए, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, कब बना? अक्टूबर 1948 में, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका है और ये एक रेड डाटा बुक निकालता है। IUCN जैव विविधता संरक्षण के अलावा चार अन्य क्षेत्रों पर भी कार्य करता है, ठीक है। तो IUCN जो है वो आ, मतलब जैव विविधता संरक्षण के अलावा बाकी भी काम करता है। इसका मेन काम क्या है, जैव विविधता संरक्षण। जैसे क्या करता है, जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज हो रहा है उस पर काम करता है, संपोषणीय ऊर्जा, सस्टेनेबल एनर्जी, मतलब एनर्जी आगे के लिए भी रहे। अब जैसे फ्यूल ख़त्म, जैसे कोल वगैरह ख़त्म होने वाला है, तो ऐसी एनर्जी सस्टेनेबल रहे। आजीविका, लाइवलीहुड, देखिए लोगों के पास लाइवलीहुड होना चाहिए, काम होना चाहिए, हरित अर्थव्यवस्था, ग्रीन इकोनॉमी, इन चार चीज़ों पे काम करता है, ठीक है। Climate change, sustainable energy, livelihood, green economy, ठीक है। तो ये याद रखिए, है ना, ये चार चीज़ों पे और मेनली बायोडाइवर्सिटी पे। IUCN संयुक्त राष्ट्र महासभा का पर्यवेक्षक दर्जा, ऑब्जर्वर स्टेटस प्राप्त एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। अब देखिए जो हमारी संयुक्त राष्ट्र महासभा होती है उसमें IUCN को पर्यवेक पर्यवेक्षक दर्जा यानी ऑब्जर्वर स्टेटस प्राप्त है, ठीक है। ये आ, सिर्फ इसे ही प्राप्त है जो मतलब एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, जो पर्यावरण और जैव विविधता से संबंधित मुद्दों को देखता है। इस तरह IUCN संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है। अगर ऐसा क्वेश्चन ट्विस्टेड ट्विस्टेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि IUCN संयुक्त राष्ट्र का अंग है, नहीं, अंग नहीं है, ठीक है। ये काम लेकिन उसको पर्यवेक्षक दर्जा प्राप्त है।
तो फिर से हम एक बार इंपॉर्टेंट चीज़ें इसकी रिपीट करेंगे। इसका हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में IUCN का। कब स्थापना हुई? अक्टूबर 1948 में। रेड डाटा बुक निकालता है और इसका मेन काम है जैव विविधता संरक्षण और अन्य काम है क्लाइमेट चेंज पर, सस्टेनेबल एनर्जी, लाइवलीहुड और ग्रीन इकोनॉमी में। संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है लेकिन ऑब्जर्वर स्टेटस इसको मिला हुआ है, ठीक है। ये IUCN से रिलेटेड चीज़ें हैं। अब आप मुझे इनके आंसर कमेंट में दीजिएगा। अब दूसरा है world wide fund for nature, ठीक है। आ, ये क्या है देखिए, world wide fund for nature. अब देखिए पहले तो नाम से ही काफ़ी सी समझ में आ जाती है, मतलब नेचर के लिए एक फंड समझ में आ रहा है ना, वर्ल्ड वाइड एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है। अब देखिए ये क्या है, एक गैर सरकारी संगठन मतलब एनजीओ है, ठीक है, जो 1961 में स्विट्ज़रलैंड के मोर्जेस में एक धर्मार्थ ट्रस्ट, चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में गठित हुआ। तो आ, कब बना ये? 1961 में, ठीक है। आ, मतलब एक स्विट्ज़रलैंड में 1961 में ये एक मतलब चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में बना था। ये विश्व का सबसे बड़ा स्वतंत्र संरक्षण संगठन है, ठीक है। ये इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्र है और एक संरक्षण संगठन है जो पर्यावरण के संरक्षण, शोध और पुनर्स्थापना के लिए कार्य करता है, ठीक है। अब देखिए मैंने बताया ये पर्यावरण से रिलेटेड है तो उसी के लिए काम करेंगे। तो ये एनवायरनमेंट के संरक्षण, शोध, ठीक है, रिसर्च, कंजर्वेशन और पुनर्स्थापना के लिए कार्य करता है। तो एक सेकेंड, इसका एक स्लोगन है फॉर अ लिविंग प्लैनेट, ठीक है। मतलब एक फंड है ना नेचर के लिए, तो फॉर अ लिविंग प्लैनेट, ठीक है, इसके लिए है, ये याद रखिए। तो ये क्या है, गैर सरकारी संगठन है। कब बना? 1961 में स्विट्ज़रलैंड के मोर्जेस में एक चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में बना, ठीक है। इसका स्लोगन है फॉर अ लिविंग प्लैनेट। ये एक प्रकार का कोष है जिसमें आधे से अधिक हिस्सा व्यक्तिगत, निजी, स्वैच्छिक दान के रूप में आता है, जबकि बाकी हिस्सा अमेरिका, ब्रिटेन और नीदरलैंड से पूरा होता है। तो ये एक तरीके का फंड है, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि लोग भी इसमें हिस्सेदारी करते हैं, पर्सनली लोग देते हैं या फिर कोई संस्था देती है, ठीक है, या फिर क्या होता है बाकी का अमेरिका, ब्रिटेन, नीदरलैंड से इसका फंड आता है। वर्तमान में इसका अधिकांश कार्य जैव विविधता की दृष्टि से उन्नत तीन बायोमों के संरक्षण पर केंद्रित है। मतलब ये क्या करता है, तीन बायोम के संरक्षण पर मेनली काम करता है, जिसमें वन, अलवट जलीय पायतन, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम तथा महासागर एवं तट शामिल है, ठीक है। वन, ठीक है, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम जैसे रिवर वगैरह हो गई, लेक्स वगैरह जो फ्रेश वाटर की रहती हैं, ठीक है, महासागर और तट शामिल हैं। ये सारी चीज़ें, ये तीन चीज़ों, तीन बायोमों के संरक्षण पर ये मेनली फोकस है। कब बना? 1961 में स्विट्ज़रलैंड के मोर्जेस में, ठीक है। स्लोगन है फॉर अ लिविंग प्लैनेट और गैर गैर सरकारी संगठन है, ठीक है। तीन बायोमों पे काम करता है, वन, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम और महासागर। अन्य मुद्दों में यह विलुप्तप्राय प्रजातियों, जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण पर भी ध्यान देता है, ठीक है। अब जो प्रजातियां खत्म होने वाली हैं, जलवायु बहुत परिवर्तन हो रहा है, प्रदूषण पर भी ये ध्यान देता है। इस संगठन का कार्यालय विश्व के अधिकांश देशों में है, मतलब इसका जो आ, का जो भी यहाँ पे इसके ऑफिस है वो वर्ल्ड के बहुत सारे देशों में है। भारत में भी है, WWF इंडिया कार्यरत है।
Nineteen sixty nineteen eighty six से पहले इस संगठन का नाम वर्ल्ड वाइड फंड था, ठीक है। 1986 से पहले इसका नाम क्या था? वर्ल्ड वाइड फंड। संगठन का यह नाम अमेरिका और कनाडा में वर्तमान में भी प्रचलित है, ठीक है। नेम चेंज हो गए हैं तो इसमें ज़्यादा कंफ्यूज मत होना, सिमिलर रहते हैं। एक बार हम रिवाइज़ करेंगे, हम इसीलिए इतना रिवाइज़ कर रहे हैं कि हमें क्लास में ही, मतलब अपने वीडियो में ही याद हो जाए। IUCN कब बना? 1948 में, हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में, ठीक है। रेड डाटा बुक निकालता है IUCN और जैव विविधता पे काम करता है। IUCN का अंग नहीं है, सॉरी संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है IUCN, ठीक है, लेकिन उसका ऑब्जर्वर स्टेटस है। World wide fund for nature क्या है? 1961 में बना, ठीक है, एक गैर सरकारी संगठन है, स्विट्ज़रलैंड के मोरजेस में चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में बना। स्लोगन है फॉर अ लिविंग प्लेनेट। तीन बायोम पे काम करता है, वन फ्रेश वाटर इकोसिस्टम और जो ओशंस वगैरह होते हैं उन पे। अब हम तीसरा देखते हैं UNEP, ठीक है। इसमें IUCN और UNEP काफ़ी इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो हमारा है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है, फुल फॉर्म, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है UNEP. UNEP का गठन संयुक्त राष्ट्र महासभा के स्वीडन स्टॉकहोम में मानव पर्यावरण पर हुई कॉन्फ्रेंस 1972 के परिणामस्वरूप हुआ, ठीक है। तो ये UNEP कब बना? ये बना संयुक्त राष्ट्र महासभा की जो स्वीडन स्टॉकहोम में मानव पर्यावरण पर एक कॉन्फ्रेंस हुई थी 1972 में बना, ठीक है। कब बना? 1972 में, ठीक है, स्वीडन स्टॉकहोम में, ये याद रखिए। इसका मुख्यालय नैरोबी केन्या में, इसका हेडक्वार्टर क्या है? नैरोबी केन्या में, केन्या में है, ठीक है, केन्या में है, नैरोबी में 1972 में बना। संयुक्त राष्ट्र की ये एजेंसी पर्यावरणीय निरीक्षण और परिरक्षण के लिए अंतर सरकारी इंटर गवर्नमेंटल तरीकों के समन्वय के लिए उत्तरदायी है। वन सेकेंड। विभिन्न पर्यावरणीय कार्यक्रमों और संगठनों के प्रबंधन के लिए अंतर्राष्ट्रीय रूपरेखाओं के निर्माण हेतु इसका गठन किया गया, ठीक है। जो भी पर्यावरणीय कार्यक्रम होते हैं या संगठन होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन होता है, उनका मैनेजमेंट करना, ठीक है, इसके लिए इसको बनाया गया। उदाहरण के लिए 1988 में जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय पैनल आईपीसीसी का गठन विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यूएमओ और UNEP ने मिलकर किया, ठीक है। अब जो आईपीसीसी बना था वो डब्ल्यूएमओ और UNEP ने मिलकर बनाया था 1988 में, ठीक है। मैंने आपको भी बताया कि जो भी विभिन्न पर्यावरणीय कार्यक्रम और संगठन होते हैं उनको मैनेज करना, ठीक है, और उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय रूपरेखा बनाना इसका काम है। तो इसने आईपीसीसी बनाया था 1988 में, जो डब्ल्यूएमओ और UNEP ने मिलकर बनाया था। UNEP कब बना था? 1972 में, हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या, ठीक है, याद रखें नैरोबी केन्या में। संयुक्त राष्ट्र महासभा की स्वीडन स्टॉकहोम में जो मानव पर्यावरण पर कॉन्फ्रेंस हुई थी तब ये बना था, अंतर सरकारी, ठीक है। इसके बाद I P I P C C ने बनाया नाइनटीन एटी एट में डब्ल्यू एम और UNEP ने मिलकर। इसी तरह वैश्विक पर्यावरणीय सुविधा जी ई एफ की क्रियान्वयन एजेंसियों में UNEP भी एक है, ठीक है। जो एक जी ई एफ है वैश्विक पर्यावरणीय सुविधा, इसकी जो क्रियान्वयन एजेंसी है उसमें UNEP शामिल है, ये याद रखिएगा। ये एक ऐच्छिक संयुक्त राष्ट्र पर्यावरणीय फंड भी है जो विभिन्न पर्यावरणीय परियोजनाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करता है, ठीक है। जो जी ई एफ है वो क्या है, ऐच्छिक संयुक्त राष्ट्र पर्यावरणीय फंड है, ठीक है। इसमें आप अपनी मर्जी से फंड दे सकते हैं, जो विभिन्न पर्यावरणीय परियोजनाओं को आर्थिक, जो भी मतलब पर्यावरण के लिए परियोजना बनती बनती है उनको आर्थिक सहायता प्रदान करता है। पर्यावरण से संबंधित प्रयासों के लिए इस संस्था द्वारा ग्लोबल 500 पुरस्कार दिया जाता है। अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि ग्लोबल 500 पुरस्कार कौन देता है तो UNEP देता है। हर साल 5 जून को मनाया जाने वाला विश्व पर्यावरण दिवस UNEP की ही पहल है, जिस का निर्णय स्टॉकहोम सम्मेलन 1972 में ही ले लिया गया था। हालांकि पहला विश्व पर्यावरणीय दिवस 1973 में मनाया गया और तब से इसे हर साल मनाया जाता है। अब देखिए, अब हमको आपको पता हुआ है 5 जून को हम विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं, ठीक है। तो इसको बनाने का निर्णय UNEP में ही लिया गया था जब स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था 1972 में, ठीक है। तो फिर से एक बार हम रिवाइज़ करेंगे। आप मुझे कमेंट में भी बताइए कि IUCN कब बना, 19 सबसे पहले बना और सबसे बड़ा था 1948 में, ठीक है। हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में बना। ये IUCN red data book निकालता है और ये क्या है, IUCN संयुक्त राष्ट्र का अंग नहीं है, ये ध्यान रखिएगा, ऑब्जर्वर स्टेटस को मिला हुआ है। World wide fund for nature कब बना था, 1961 में स्विट्ज़रलैंड के मोजेस में, एक चैरिटेबल ट्रस्ट के रूप में बना था। स्लोगन क्या है, फॉर अ लिविंग प्लैनेट। तीन बायोम पे काम करता है ये, वन और जो फ्रेश वाटर इकोसिस्टम और ओशन और तट जो होते हैं वहाँ पे इसका मेन फोकस है, ठीक है। अब UNEP, UNEP बहुत इंपॉर्टेंट है, 1972 में बना, हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या में है इसका, ठीक है। 1988 में डब्ल्यू एम और UNEP ने मिलकर आई पी सी सी बनाया और ये जो है UNEP वो ग्लोबल 500 पुरस्कार देती है और 5 जून को जो मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस, ठीक है, वो UNEP की वजह से ही मनाया जाता है। तो ये इसके इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो आप मुझे कब बने हो, इनका हेडक्वार्टर कहाँ है, ज़रूर कमेंट करके बताइए। और बाकी का हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आपको इनसे हेल्प मिलती है और आपको आ, कुछ भी फ़ायदा हो रहा है तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिए, शेयर ज़रूर करिए दूसरे फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि ज़्यादा रीच नहीं हो पा रही है तो मतलब डिमोटिवेशन होता है करने में, इसलिए बस। Thank you.